नमस्कार, आपका स्वागत है। भारत के महान अर्थशास्त्री आचार्य चाणक्य को कौन नहीं जानता है। चाणक्य श्रेष्ठ शिक्षक होने के साथ ही बहुत बड़े कूटनीतिज्ञ और राजनीतिज्ञ थे। आचार्य चाणक्य ने chanakya niti की रचना की थी। आचार्य चाणक्य ने चाणक्य नीतियों के जरिए मनुष्य को अनेकों आवश्यक और कड़े संदेश दिए हैं। चाणक्य के द्वारा बनाई गई नीतियों को जानकर कोई भी इंसान अपने जीवन को बेहतर बना सकता है। chanakya niti उन्हें सफल और श्रेष्ठ बनने के लिए प्रेरित करती है। चाणक्य अपनी नीति में कहते हैं कि ये पांच प्रकार के मनुष्य जीवन में कभी धनवान नहीं बन सकते हैं और इनके साथ रहने वाले लोग भी उन्हीं की तरह दरिद्री रहते हैं अथवा अपना सारा धन भी खो देते हैं। किसी भी मनुष्य को इन पांच प्रकार के इंसानों के साथ कभी मित्रता नहीं करनी चाहिए। अगर कोई इन पांच लोगों के साथ मित्रता करता है तो वे उनका जीवन नष्ट कर डालते हैं। आइए जान लेते हैं आचार्य चाणक्य ने कौन से पांच लोगों के बारे में बताया है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूले। पहली बात, बुरे चरित्र वाले व्यक्ति। चाणक्य कहते हैं बुरे चरित्र वाले लोगों से हमेशा दूर रहना चाहिए, क्योंकि उनके द्वारा किए गए बुरे कर्मों का फल हमें भी भोगना पड़ता है। बुरे चरित्र वाले लोगों की भलाई या मदद करने पर भी हमें ही नुकसान होता है। साथ ही ऐसे लोगों के साथ रहने वाला इंसान जीवन भर कष्ट ही पाता है। बुरे चरित्र वाले लोगों के साथ रहने पर अन्य लोग भी आपको उन्हीं के जैसा समझकर आपको अपमानित कर सकते हैं। बुरे चरित्र वाला व्यक्ति अपने कुल का तो नाश कर ही डालता है, साथ ही उसके साथ रहने वाले लोगों के कुल का भी विनाश कर डालता है। दूसरे है कामवासनी लोग। चाणक्य के अनुसार मनुष्य को कामवासी लोगों से दूर ही रहना चाहिए। काम वासना से भरे हुए लोग अपनी काम भावना की तृप्ति के लिए विभिन्न प्रकार के अनिष्ट कार्य करते हैं, जिसका परिणाम उनके साथ रहने वाले लोगों को भी भुगतना पड़ता है। कामवासी लोगों की संगत व्यक्ति को उन्हीं की तरह बना देती है। साधारण मनुष्य भी दिन भर काम वासना के चक्कर में अपने जीवन को बर्बाद कर लेता है। ऐसा व्यक्ति जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ सकता। भगवान श्री कृष्ण भी कहते हैं, काम वासना से भरे हुए लोग सर्प से भी जहरीले होते हैं। इसलिए प्रिय मित्रों, जीवन में लक्ष्य की प्राप्ति करना चाहते हैं तो काम वासना से भरे हुए लोगों से स्वयं को दूर ही रखे। तीसरी बात, नकारात्मक विचारों वाले व्यक्ति। चाणक्य कहते हैं जीवन में लक्ष्य और सफलता को पाने के लिए मनुष्य के विचार सकारात्मक होने चाहिए। नकारात्मक विचारों वाले लोग कभी धनवान नहीं बन सकते। साथ ही नकारात्मक विचारों वाले लोगों के साथ रहने पर वे आपको कभी आगे बढ़ने नहीं देंगे। अपने नकारात्मक विचारों से वे सदा आपके पैर खींचने की कोशिश करेंगे। नकारात्मक लोगों के साथ रहने पर जीवन में उदासी, दुख, निराशा और तनाव का विकास होने लगता है। नकारात्मक व्यक्ति हमेशा तर्क वितर्क के जरिए नकारात्मक बातें ही करता है और आपके विचारों को भी नकारात्मक बना देता है। ऐसे व्यक्ति स्वयं नकारात्मक होने के साथ ही दूसरे व्यक्ति को भी नकारात्मक बना डालते हैं। ऐसे लोग दूसरों के अंदर की आध्यात्मिक शक्ति का नाश कर डालते हैं और उनका विकास कभी होने नहीं देते। चौथे है उदास रहने वाले। आचार्य चाणक्य चौथे प्रकार के लोगों के बारे में कहते हैं कि जो व्यक्ति अकारण ही सदा सर्वदा दुखी रहता है, ऐसा व्यक्ति स्वयं परेशान होने के साथ ही दूसरों को भी परेशानी देता है। ऐसे व्यक्ति अकारण ही दुखों को ग्रहण करते हैं। ऐसे व्यक्ति की संगति मनुष्य की ऊर्जा को कम करने के साथ उसकी कार्य करने की क्षमता को भी कम कर देती है। चाणक्य कहते हैं, हंसना, दुखी रहना, खुश रहना, रोना आदि संक्रमण रोग की तरह है। इसके पास जितना रहोगे उतना ही संक्रमित हो जाओगे। इसलिए हमेशा दुखी रहने वाले लोगों के पास अधिक रहना स्वयं को दुख से संक्रमित करने के समान होता है, जो भविष्य में दुखों का कारण बनता है। हमेशा दुखी व्यक्ति के साथ रहने पर हमारा मन भी सदैव ही दुख की कामना करने लगेगा और हमारे जीवन में सदा ही दुख आता रहेगा। पांचवे हैं ईर्ष्यालु लोग। जो लोग सदा सर्वदा दूसरों की बुराई करने वाले और प्रतिस्पर्धा की भावना रखने वाले होते हैं, उन्हें ईर्ष्यालु कहा गया है। ऐसे लोग घर में रहने वाले सर्प के समान होते हैं, जो निश्चित ही एक न एक दिन अपने मालिक को भी धोखा दे सकते हैं। ऐसे लोग हर वक्त आपके बारे में बुरा ही सोचेंगे या अन्य लोगों के बारे में सदा ही बुरी बातें कहेंगे। ऐसे लोगों की संगति करके आप अपने लक्ष्य से भटकने के साथ ही आपकी ऊर्जा और समय को भी नष्ट कर डालेंगे। ईर्ष्यालु लोगों से दूर रहकर आप अपने जीवन में शांतिपूर्वक प्रगति कर पाएंगे। प्रिय मित्रों, चाणक्य द्वारा बताए गए ये पांच प्रकार के लोग जीवन में कभी धनवान नहीं बन सकते हैं और इनके साथ रहने वाले लोग भी उन्हीं की तरह बनकर रह जाते हैं। चाणक्य की इस नीति पर आपकी राय Comment में बताना ना भूले। वीडियो पसंद आए तो Like करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और Comment में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें। धन्यवाद।